वस्सान नमबर थार्ट देखो तीसरा इम्पडाने थोरीशी डेली पकड ऐसे रखाइे रूपी में 11-13 रुपे साल बच्चे को 15-15 छे बच्चे को 15-17 9 बच्चे को 17-19 तेज़ बच्चे को वो तो अब अलग लिए दो, given के, XI क्या होता है, class mark, upper limit plus lower limit by 2, donor को जोड के by 2 मैंने बताय था, इन donor में बीच में 2 आ रहा है, 2 by 2, 1 आ रहा है, 1 जोड तो सम्में, लेगन देख लेना, carefully मैं, सब में against हैंगे नहीं है, 12, 12 अगया, 14, 16, 18, 20, 22, 24, तो यह मेरा आ गया, XI, XI, जो मर इसमें से जो आता है, जो हड़ा है, तो class mark भी से कहा जाता है, यह मेरा frequency है, number of children, ओके, अब दो, तीन मेथोडा को बताए, direct method, assume mean method, and step derivation method, अगर अब direct method में कमना चाहो, तो भी कर सकते हो, कैसे, यहाँ अब श्和 लोगे FIXI, इन दॉन को multiply करके लिखो, इन दॉन को multiply करके लिखो, इन दॉन को totally करो, यह divided by equal, 18 कर लोगे, इसका मतला multiply करके जो total आईगा, वो होता है, sigma FI, XI, उसको और formula क्या कहता है, ना sigma FI, XI by sigma FI equal to आपका 18, तो cross multiply करके, वो एक method है, दूसरा के तरह मैंने इस्टियों प्रेमिसन में भी कहाया 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो 4 वाला को मैंने A ले लिया तो मैंने इसको A मान दिया तो 18 को मैंने A मान दिया अब आप देखो 12-18-6 14-18-4 16-18-2 18-18 को भी XI-A, इस XI में से 18 को मानस करोगे तो 18-18, 0 20 में से 18, 2 22 में से 18, 4 24 में से 18, 4 हो गया 6 अब जो मैंने UI क्या हो गया XI-A by H मानस 6 को आप 3 मैंने H की जागा पर ले लिया, 2 ले लिया तो 2 से दिवाड़े हो रहा है तो 2 करूंगा मानस 3, मानस 2, मानस 1, 0, 1, 2, 3 अब मुझे दोनों को बढ़ताए करना है FI और UI step deviation में दोनों करते है यह आपका हो गया मानस 21, मानस 12, मानस 9, 0, F, 10 और 12 इसको टोटल करने पर कितना आया 22 प्लस F मानस 42 F मानस में 20 तो मिन का फ्रमला होता है A प्लस सिग्मा FI Ui divided by सिग्मा FI इंटू में H FI Ui में हो गया F मानस 20 डिवाड़ बाइ 44 प्लस F इंटू में 2 तो यह आपका यह 18 तो प्लस में था इदरा के मानस हो गया 18 मानस 18, 0 इदर जो 2 इंटू में था इदरा के डिवाड़ हो गया वो भी 0 है उसके बाद क्या रोचा यह जो बच गया वो 0 है यह भी डिवाड़ था उगर मुल्टिपै हो गया 0 के साथ जिरो हो गया A मानस 20 इकर जिरो A भी कर दो 20 तो F हो गया आपका 20 तो आपको क्या-क्या ध्यान देना है यह स्टेप आपको स्टेप डिविशन में करना है जहां A थे उसको F को छोड़ देना है और आप इसको इसी फर्मला से आपको करना है A plus Sigma FI Y Y FI इन दो है H ओके जाए डारेट भी आपकर सकते थे Sigma FI XI divided by Sigma FI आपको करना है जहां नहीं है 18 हमें दिन है तो मैं समझ रहा हूँ बैड़ा तुम लोग समना आ जाएगा आ गया होगा इसके लिए पॉस्टिं तरह आते हैं पॉस्टिं नमर फूर नमबर हाटविट्स पर मिनिट कि एक मिटी में कितने बार हमारा दिल दरखता है और वो वोमें के हमें नहीं है वोमें होगे तो यह दरखा है यह तो पॉस्टिं ने बटा यह दोनों इसको पढ़ने की जड़त में है मुझे क्या करना है इन सब को एड़ करना है वो मेरा Sigma FI होता है वो 30 है वो मेरा Sigma FI होती है अब आप इसमें क्या होता है अब आप इसमें क्लास मार्ट बर्चीन दौनों को जोड़ के by 2 अब आप दौनों को एड़िकना नहीं कितना नहीं लगा दोगे तो यह सब के बीच में त्री दरी का गयप है जब 3 का गयप इसमें 1.5 यह हर किसी में 1.5 जोड़ता चलेगा नहीं तो आपको अगर चल नहीं समझ में आ रहा है यह तो उन मचों के लिए जो तोड़ा सा सब कड़ने करना चाहिए यह 1.5 1.5 1.5 या तो इससे माइनस कर दो या इससे एड़ कर दो जो आपको अच्छा लगे वो करना है यह मेरा हो गया XI दोबारा बताया दोनों को एड़ करके या तो इसकी बीच में जो गैट है उसको 2 से डिभाड करके किसी एड में लिबार में एड करना है यह चीछ आपको मिल जाएगा इतना मेहनत नहीं करना है अगर सेम हो तो यह में लगाना अलग-अलग हो तो नहीं कर सकते हैं तो मुझे डियाई प्रिवर स्पॉसर में डियाई नहीं लिका तो दिख सकते हो आप उसमें XI-A मैंने A इसको मान लिया 66.5 माइनस 77.5 75.5 69.5 65.5 यह जो 3 हो यह मैनस जमाएगा यह 0, फिर 3, 6 मैनस क्या मैंने फिर यह देख रहा हूँ यह सभी नमबर 3 से डिविजिबुट हो जाएगा तो मैंने 3 से डिवैड कर दिया मैनस 3, मैनस 2, मैनस 1 0, 1, 2, 3 आ गया अभी मुझे FI से UI को करनी है 2, 3, 6 4, 2, 8 3, 1, 3, 8 7, 1, 7 4, 2, 8 2, 3, 6 21 यह पोजिटिव को हैड करता 21 हुआ पोजिटिव मेरा बढ़ा है तो 4 हो गया परमला क्या कह रहा है मिला A प्लस SIGMA FI इंटू मैं H तो आप 75.5 प्लस में 4 by 30 into 3 3, 30 को डिभाड़ करोगे 10, 4 by 10 हो गया 0.4, 75.5 प्लस 0.4 यह 5 और 4 प्लिकर 9 75.9 तो इसका answer हो गया 75.9 यह तोड़ा point बढ़ा decimal का भा इसलिए मैंने आपको question number 4 करा जया इसके related जो question है आप कर सकते हो मैं और भी एक तो question इस chapter में खरा जैता हूं जो आपको थोड़ा difficult होगा जो आसान question हो आप कर सकते हो अज सभी question में आप कुछ ट्यप्डेवेशन इसलिए करा रहा हूं direct method तो आप एकी बारे में कर लोगे इससे इसको करना पड़ा तो मुझे इससे calculation एक भी नहीं करना पड़ा जिससे मुझे pain का जोड़ोद पड़ा लेकिन अगर मैं ऐसे करता तो मुझे हर एक में मुझे calculation की आवस्टा पड़ता ठीक है तो आप क्यारफुली ये पच्छे कहते हैं सब्सक्राइब होती है उसमें इतना मिष्टिक नहीं होता है जोगी बच्चे एर सफ्टाइब आपने मंद से खर देता है तो यह चीज़े यह चीज़ें उसको आपको ध्यान देता है ठीक है बड़ा तो आप देखो सब्सक्राइब लेकिन जब हमें मीन निकालना हो इसको बोलते हैं इंक्लूसिब सीरीज अपकैरल लिमिट दोनों सेंड नहीं है उसके बात भी भी लाइं दोनम को या इसको जोलकी वाई करके कर सकते हैं इसमें एंसर गळंत नहीं हो लेकिन अगर मेडियान और मोड निकालते ओट से आप कर सकते नहीं कर सकते थे उसमें आप exclusive series को exclusive series करना पड़ता कैसे करना पड़ता 53-52 एक में इसे आप करते आपको मेरे बाद संजना आया लेकिन मीन के लिए अबसकता नहीं है अगर उस series में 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 की उपर कोई नहीं पड़ेगा बहुत सारे question या solution आपको change करके क्या वहाँ मिलेगा आप सकता mean के लिए नहीं है failure होगे दोनों को add करके by two, दोनों को add करके by two, ऐसे आपका निकल गया x i, बिल्कुल same method अगानी है, middle बाले को a मान लो, a मेरा 57 है, a, okay 57, x i minus a तो उपर छोटे से बड़े को minus करोगे minus आएगा, 57 minus 51 नहीं है, 51 minus 57 है, तो minus 3, 0, 3, 6, यह सभी 3 में से कड़ जाएगा, तो 3 को मैंने h मान लिया, फिर मैंने दोनों को multiply कर दिया, तो इन दोनों प्लस में था 165, दोनों माइनस में 140, यह होगे आपका 25, तो आपका यह होगे a plus sigma fi, ui divided by sigma fi into h, तो यह आपका होगे 57 plus 25 में से 16 हो कड़ोगे 400, 3 by 16, 16 की table में लोगे direct 3 नहीं आएगा, point अग जाएगा तो फिर आप डिभाइड करोगे 0.187, यह जो 7 है, पांच के बाद अगर बड़ा नमबर होती है, देखो, पांच के बाद बड़ा नमबर होती है, तो यह आपका 9 हो जाएगा, plus 1 हो जाएगा, तो यह आपका 57.19, 57.19 will be our answer, इंसर, इंसर इंसर नहीं, यह मेरा exclusive series नहीं है, inclusive series है, आप कश्च करके बड़ा, जो series है, जो मने आपको भेजा, different types of series, रादा रानी free evolution, उसमें आप डालेंगे, different types of series, एक रादा रानी free evolution, उसमें series आएगा, उसको आप समझो, फिर mean median mode करो, तो mean के लिए आपको यह मने आपको करा दिया, और जो important question मैं भी करा एता हो, कि कहना, तो sulfur type side, कि ते रखाए, 00-04, या आपको frequency है, दोनों को add करेंगे, by two, दोनों को add करें, by two, दोनों को add करें, by two, ऐसा मैंने करा, इसको total करने में 38, मैंने direct method use कर दिया, क्योंकि अगर मैं कोई चीज़ लेता हूं, ए तो minus करोगे, या divide करोगे, थोड़ा सा आपको problem हो सुकती है, मैंने आपको direct multiply कर दिया, two point nine six, और mean equal to होता है, sigma f5 x i by sigma f5, तो हो जाएगा two point nine six by three zero, three से काट दिया, zero point nine eight six six आ रहा था, तो ten में एक के पहले और लग जाएगा, तो zero point zero nine eight six, ये six है, तो बड़ा इसका एक बढ़ जाएगा, तो zero point zero nine nine, तो यह मेरा हो गया question number seven, म मैं बड़ा अमीर करता हूं, कि आप और question कर लोगे, तो आप अगर कोई doubt हो, तो आप जरूर मुझे content करना बिड़ा, और मैं दिखता हूं, और उपर question अगर आपको difficult लगेगा, तो मैं आपको करा दूँगा, ऐसे कोई और difficult question नहीं है, सब symbol है, और आप कर सकते हो, दौनों क क्या है, दुबारा मैं आपको प्यार से समझा दू, तो step यह था, 11.1 में, पहले आप यह continuity of series दे रखा, इसमें तो कोई individual series या discrete series नहीं है, आगे जाके length में आप सारे पढ़ोगे, किसे किसे series है, मैं नहीं बता है, series में भी, कहने मतलब क्या होता है, आप XI पहले find out करो, यह यह मेरा FI मिल जाएगा, FI XI total कर दो, यह मेरा FI और XI, बटे XI को जोड़ जेते हैं, नहीं, जबकि FI को जोड़ना, और mean कट हो जाएगा, sigma FI XI, यह आपका हो जाएगा, sigma FI XI, divided by sigma FI, यह मेरा पहला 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 है, दूसरी method आपका यह है, तो mean बराबर में आपका हो जाएगा, इनमें से किसी A को आप A ले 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 लेना, A मानोगे, और X टेम और यहाँ ले ले लेते हैं, जिसका नाम होता है, XI minus A, और इसको DI कहा जाता है, तो लेके आप सबी चीज़ को आप यहाँ लिख दो, ने जो टेम होता है, क्या लिखोगे, FI और DI ले लोगे, FI और DI, और मीन के लिए A को ले लेना, और FI DI, divided by Sigma FI, और UI में क्या डिफरेंस है, A तो आपको मनना ही मनना है, XI minus A भी लेना है, लेकिन X टेम और बढ़ा दोगे, देखोगे, यह नमबर किसे डिविजूल है, और जिससे डिविजूल है, उसको H कर देना, और जिसका नाम हो और FIUI, तो FIUI, FIUI divided by FI, इंटो में आप H करोगे, तो इसी मेथ़ड से, Step Division Method, और FIDI, Assume In Method, या सटकर मेथ़ड और Direct Method, ओके, यह क्या होता है, प्रतिक्से विदी, कंतिर माध्य विदी, और पद्विचलन विदी, लगू विदी भी सू कहते है, तो तीनों में ने मता दि अमिद करता हूँ मिटा, आप लोगे, जरूर आप इस विडियो को सेर और सब्सक्राइब कीजिए मिटा, आगे और आप फरवाड कीजिए, बाई मिटा, टिक्केर, आप